नमस्कार दोस्तों, अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेडिंग सीख रहे हैं तो आपको चार्टिंग tools के बारे में ज़रूर पता होना चाहिए। यदि आपने चार्ट में tools का यूज़ करना सीख लिया है तो आप अपनी ट्रेडिंग जर्नी को और भी स्मार्ट बना सकते हो। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे zerodha के चार्ट में tools का कैसे यूज़ किया जाता है। तो आगे बढ़ने से पहले यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाला नया लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबसे पहले देख सको। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हमने यहाँ पे zerodha kite को ओपन कर रखा है। यदि आपके पास में zerodha में डीमैट एंड ट्रेडिंग अकाउंट नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अकाउंट ओपन करने का लिंक दिया गया है। आप डायरेक्टली इसमें अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं और आप ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टमेंट जर्नी को स्टार्ट कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इसको ओपन करोगे आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस है वो देखने को मिल जाता है। साइड में ये वॉच लिस्ट दी गई है, आप भी अपने हिसाब से फेवरेट स्टॉक्स की वॉच लिस्ट को तैयार कर सकते हैं। आपको सबसे पहले यहाँ पे इंडेक्स दिए गए हैं, निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी बैंक, आप अपने हिसाब से स्टॉक्स की लिस्ट यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। हम यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे एक स्टॉक का चार्ट ओपन करके देखते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का चार्ट यहाँ पे ओपन करते हैं। हमने यहाँ पे चार्ट को ओपन कर लिया है। हम यहाँ पे चार्ट को ओपन करने के बाद में इस चार्ट को फुल स्क्रीन मोड में ओपन कर लेते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पे एक साइड में पॉपअप चार्ट का ऑप्शन दिया गया है, पॉप आउट चार्ट का, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यदि इस चार्ट को आपको फुल स्क्रीन पे ओपन करना है, हमने यहाँ पे इस चार्ट को फुल स्क्रीन पे ओपन कर लिया। आप किसी भी स्टॉक का चार्ट ओपन करोगे तो आपको ऊपर में उस स्टॉक का नेम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यदि आप दूसरा कोई भी स्टॉक का चार्ट ओपन करना चाहते हो तो डायरेक्टली आपको स्क्रीन पे क्लिक करके और आपको उसका नेम कीबोर्ड से टाइप करना है। जैसे कि आपको HDFC टाइप करना है तो आपके सामने डायरेक्टली HDFC आ चुका है। तो इस तरीके से आप किसी भी स्टॉक का चार्ट ओपन करना चाहते हैं तो डायरेक्ट आप शॉर्टकट तरीके से आप डायरेक्टली आप कीबोर्ड का एंटर करके भी आप ओपन कर सकते हैं। यहाँ से आप टाइम फ्रेम चेंज करना चाहते हैं तो डायरेक्टली आपको टाइम फ्रेम भी आपको यहाँ पे चेंज करने का ऑप्शन है वो मिल जाता है। इस तरीके से दोस्तों उसके बाद में सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे ऊपर वाली tools का यूज़ है वो कैसे करना है। सबसे ऊपर में कौन सा स्टॉक है आपको नेम देखने को मिल जाता है। इधर ये लोगो tradingview का है और दोस्तों ये लोगो जो दिया गया है ये tradingview का है। यदि आपको नहीं पता है कि आपका चार्ट है वो tradingview का है या फिर आईक्यू चार्ट है तो आपको सबसे ऊपर में देखना है kite dot Zerodha dot com chart E X T T V C. यदि आपको यहाँ पे TVC देखने को मिल रहा है यानी tradingview चार्ट, यदि आपको यहाँ पे CVC देखने को मिलता है चार्ट IQ, तो आपका चार्ट IQ है और ये tradingview का चार्ट है, चार्ट है जो zerodha और tradingview में टाइप टाइप किया गया है। इसके माध्यम से आपको उसमें Demat Account में हमें tradingview का चार्ट है वो शो किया जाता है। तो यदि आपको IQ चार्ट देखने को मिल रहा है तो आप zerodha की सेटिंग्स में जाके आप चेंज कर सकते हैं चार्ट को, tradingview का चार्ट है वो कर सकते हैं। इसमें आपको tools में सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे टाइम फ्रेम में आपके हिसाब से आपको टाइम है वो चेंज कर लेना है। जैसे कि आप टेन मिनट की कैंडल देखना चाहते हैं, वन मिनट की देखना चाहते हैं, उसी हिसाब से आपको कर लेना है। तो आपको ऊपर में जो भी टाइम फ्रेम दिया गया है, यहाँ पे आप जो भी टाइम सेलेक्ट करोगे उसी टाइम फ्रेम में आपको कैंडल शो करेगी। जैसे कि पाँच मिनट है यहाँ पे, तो आपको हर एक कैंडल, एक कैंडल पाँच पाँच मिनट की एक एक कैंडल है। और आपको नीचे में जो टाइमिंग दिया गया है five year, one year, six month, three month, one month, ये एक टाइम पीरियड है। आप किस टाइम पीरियड का चार्ट है वो देखना चाहते हो। जैसे कि आप वन ईयर का चार्ट देखना चाहते हो, लास्ट वन ईयर का, तो आपको वन ईयर पे क्लिक करना है। यदि आप सिक्स मंथ का चार्ट चेक करना चाहते हो तो सिक्स मंथ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। ये हुई दोस्तों क्लियर। उसके बाद में आपको यहाँ पे ऊपर में कैंडल्स का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आप क्लिक करके कैंडल्स को चेंज कर सकते हो, लाइन वाला चार्ट कर सकते हो, कोई सा भी आप अपने हिसाब से कर सकते हो। उसके बाद में इंडिकेटर्स का ऑप्शन दिया गया है, यदि आप कोई भी इंडिकेटर्स अप्लाई करना चाहते हो, जैसे कि आरएसआई करना चाहते हो, एमएसीडी करना चाहते हो, वीवेप इंडिकेटर लगाना चाहते हो, तो आप यहाँ से इंडिकेटर को अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद में दोस्तों आपके लिए इंपॉर्टेंट है ये एक जो सेव का ऑप्शन दिया गया है। यदि आप चार्ट में कोई भी इंडिकेटर्स को यूज करते हो, कोई भी tools वगैरह का यूज करते हो, तो आप उनको सेव करना चाहते हो तो आप सेव एज डिफॉल्ट टेम्पलेट के ऑप्शन के माध्यम से कर सकते हो। इसके बाद में आपको यहाँ पे लेआउट का ऑप्शन दिया गया है, सेलेक्ट लेआउट का। यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो आप चार्ट में कि यानी आप एक ही स्क्रीन पे कितने चार्ट ओपन करना चाहते हो, जैसे कि आप टू चार्ट ओपन करना चाहते हो, थ्री चार्ट ओपन करना चाहते हो, आप यहाँ पे लेआउट के माध्यम से चार्ट में चार्ट को ओपन कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे साइड में सेटिंग्स का ऑप्शन दिया गया, इसको आप अपने हिसाब से चेक कर सकते हो। साइड में आपको ये प्राइस का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आप अपने फिंगर्स या फिर माउस को रख के ऊपर नीचे करोगे तो आपकी कैंडल है वो छोटी और बड़ी है वो होने लगेगी। उसके बाद में आप यहाँ पे स्क्रीन पे भी इधर उधर करोगे तो आप चार्ट को इधर उधर कर सकते हो और आप इसको जूम इन और जूम आउट कर सकते हो। अब हम बात करते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट tools जो आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे दी गई है चार्ट में। सबसे ऊपर में आपको यहाँ पे क्रॉस का निशान दिया गया है, यदि आप इसका यूज करते हो, जो फिलहाल हम यहाँ पे चार्ट में कर रहे हैं, आप प्राइस चेक कर सकते हैं क्रॉस के निशान के माध्यम से। दूसरा डॉट का ऑप्शन दिया गया, तीसरा एरो का दिया गया और चौथा इरेजर का दिया गया। एरो आप डायरेक्टली माउस को यूज करना चाहते हैं तो आप कर सकते हो, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए नहीं है। सेकंड ऑप्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, सबसे ऊपर देखने को मिलती है ट्रेंड लाइन। यदि आप ट्रेंड लाइन पे क्लिक करोगे तो यदि आप स्टॉक में ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं, जैसे कि आप इस तरीके से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं, तो आप इस तरीके से आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं तो आप ट्रेंड लाइन वाली इस टूल का यूज है वो कर सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे इस स्टॉक में, आपको इस ट्रेंड लाइन पे क्लिक करना है और आपको जहाँ से स्टार्ट करना है, जैसे यहाँ से स्टार्ट करना है, यहाँ पे आपको रखना है और आपको ड्रैग करके लेके जाना है। इस तरीके से आप है जो परफेक्ट ट्रेंड लाइन है वो ड्रॉ कर सकते हैं। ट्रेंड लाइन के पास में जो आपको एक एरो का निशान दिया गया है, इस एरो के निशान के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपके सामने और भी लाइंस आपको यहाँ पे शो की जाएगी। जैसे कि आपको इन्फो लाइन दी गई है, ये एक तरीके से ट्रेंड लाइन ही है दोस्तों। ट्रेंड एंगल दिया गया है, आप एक ट्राइंगल के तौर पे यदि आप एंगल बनाना चाहते हैं तो वो बना सकते हैं। हॉरिजेंटल लाइन का ऑप्शन दिया गया है दोस्तों, जिसे आप डायरेक्टली ऑल्ट एच के माध्यम से ड्रॉ कर सकते हैं। हॉरिजेंटल लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है दोस्तों, हॉरिजेंटल लाइन पे आपको क्लिक करना है और आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस को यदि ड्रॉ करना चाहते हैं तो हॉरिजेंटल लाइन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हमने यहाँ पे एक हॉरिजेंटल लाइन है वो ड्रॉ की है। यदि आप इसकी सेटिंग्स को चेंज करना चाहते हो, जैसे कि आप इस लाइन को थोड़ी इसकी विड्थ को बढ़ाना चाहते हो तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है और लाइन को आप थोड़ी विड्थ को आप मोटा कर सकते हो। इस तरीके से आपको सेटिंग्स का ऑप्शन दिया गया है। यहाँ से इसका कलर भी चेंज कर सकते हो इस लाइन का, और भी आपको अपने हिसाब से इसमें चेंज कर लेना है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे और भी ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे कि रे का दिया गया है और एरो का दिया गया, क्रॉस लाइन पहले ही बता दिया, वर्टिकल लाइन यदि आप सीधी लाइन चार्ट में खींचना चाहते हो उसको भी आप कर सकते हो। हॉरिजेंटल रे, हॉरिजेंटल लाइन और हॉरिजेंटल ले में क्या फर्क, हॉरिजेंटल रे में क्या फर्क होता है दोस्तों। हॉरिजेंटल जो रे दी गई है वो आप पर्टिकुलर यानी आप यहाँ से ये हॉरिजेंटल रे खींचना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, डायरेक्टली आपको इधर की साइड में सिर्फ और सिर्फ लाइन है वो देखने को मिल जाती है। तो इस तरीके से हॉरिजेंटल लाइन ड्रॉ करनी है, ट्रेंड लाइन ड्रॉ करनी है। आप चार्ट में जो भी आपने tools का यूज़ किया उनका आप रिमूव करना चाहते हो तो आपको नीचे में डिलीट का ऑप्शन दिया गया है, इस पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो भी आपने tools use किए हैं उनको आप डिलीट कर सकते हो, या फिर आप राइट बटन प्रेस करोगे अपने कर्सर का तो आपको यहाँ पे रिमूव का ऑप्शन आएगा और रिमूव ऑल ड्राइंग tools का ऑप्शन दिया गया है, इन पे क्लिक करके और आप tools को डिलीट कर सकते हो जो भी आपने यूज़ किया है। इसके अलावा आपको यहाँ पे नीचे में ब्रश का ऑप्शन दिया गया है। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन ये दिया गया है दोस्तों, इसमें आपके काम की चीज़ें कम ही है दोस्तों। एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट जरूर दिया गया है जिसे आप एज फिबोनाची के तौर पे यूज कर सकते हैं। जब भी कोई एम टाइप का कोई भी पैटर्न बनता है तो दोस्तों आप फिबोना फिबोनाची रिट्रेसमेंट का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे जो ब्रश का यूज़ दिया गया है, ब्रश के माध्यम से आप चार्ट में कहीं पे भी ब्रशिंग करना चाहते हैं, जैसे यहाँ पे करना है, यहाँ पे करना है, इस तरीके से आपको कोई भी करना है, जैसे कि आपको ट्रेंड फाइंड करना है, इस तरीके से ब्रश का यूज़ करके आप ऐसे करना चाहते हो तो आप ब्रश के माध्यम से आप लोग कर सकते हो। यदि आप इन tools को डिलीट करना चाहते हो तो वापस से आपको नीचे आना है, डिलीट के ऑप्शन पे क्लिक करना है, आप डायरेक्टली डिलीट कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे एक टेक्स्ट का ऑप्शन दिया गया, टेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे आपको क्लिक करना है और आप कोई भी टेक्स्ट एंटर करना चाहते हो, जैसे कि MI stock market, आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। इसमें यदि आप कोई भी entry, exit, stop loss, target कोई भी आप स्क्रीन पे लगाना चाहते हो तो आप इसके माध्यम से आप यहाँ पे कर सकते हो। वापस से इसको डिलीट करना है तो डिलीट कर सकते हो। टेक्स्ट की साइज़ आप छोटी बड़ी करना चाहते हो तो फॉन्ट साइज में आप लोग यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद में दोस्तों आपको आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जो ये दी गया दोस्तों, इस शॉर्ट और लॉन्ग पोजीशन, इसमें आना है। इस एरो पे आप क्लिक करोगे तो सबसे ऊपर लॉन्ग पोजीशन है और नीचे में आपके शॉर्ट पोजीशन दी गई है। यदि आप कोई भी शेयर बाय करते हो तो आपको लॉन्ग पोजीशन का यूज करना है और कोई भी आप सेलिंग करते हो तो आपको शॉर्ट पोजीशन का यूज़ करना है। जैसे कि हम बाइंग करेंगे तो लॉन्ग पोजीशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, हमने यहाँ से कोई भी स्टॉक है वो बाई किया तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। ऊपर वाला जो ग्रीन कलर वाला आपका प्रॉफिट रहेगा और नीचे वाला आपका रहेगा स्टॉप लॉस। तो आप यहाँ से रिस्क एंड रिवार्ड रेशियो है वो आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। जैसे कि इसमें जो रिस्क एंड रिवार्ड रेशियो दिया गया है वन इस टू टू रखना चाहते हो, वन इस टू वन रखना चाहते हो, कितना अमाउंट आपको मिलने वाला है, इसमें आपको डिटेल्स रहेगी कि कितना आपका टारगेट मिलेगा। इस तरीके से आप बाइंग करते हैं तो आपको लॉन्ग पोजीशन को चेक करना है और यदि आप सेलिंग करते हैं तो आपको नीचे में शॉर्ट पोजीशन का ऑप्शन दिया गया है, इसको करना है। जैसे कि हम यहाँ से हम यहाँ से सेलिंग करने वाले तो आपको यहाँ पे एंटर करना है। ऊपर वाला हमारा स्टॉप लॉस हो गया, नीचे हम टारगेट कितना रखना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे अपने रेशियो में आपके हिसाब से आपको मैनेज कर लेना है। तो इस तरीके से लॉन्ग पोजीशन और शॉर्ट पोजीशन को आपको यूज करना है। इसमें और भी ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे कि आप डेट रेंज देखना चाहते हो, प्राइस रेंज वाला ऑप्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट है, इस पर आप क्लिक करोगे तो आप चार्ट में देखना चाहते हो कि हम यहाँ पे यहाँ से लेके हम यहाँ पे इसका प्राइस रेंज है वो चेक करना चाहते हैं। तो इस तरीके से आप प्राइस रेंज भी फाइंड कर सकते हैं। आप सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस में भी ऐसी लाइन है वो ड्रॉ कर सकते हैं यदि प्राइस रेंज थोड़ा डिफरेंट डिफरेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। तो फिलहाल हम वापस से इसको डिलीट कर देते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन दिया गया है आपको यहाँ पे स्केल का। स्केल के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आप किसी भी पॉइंट पे क्लिक करके और आप उसका यानी जो देख सकते हैं कि ये कितना फॉल हुआ है या फिर कितना ऊपर गया, कितने पॉइंट नीचे गिरा है। जैसे कि फिलहाल हमने देखा एस बी आई यहाँ से फॉल हुआ तो इसका प्राइस है वो पाँच रुपये के समथिंग है वो नीचे की साइड में गिरा है। तो ऊपर की साइड में भी देख सकते हैं, ये जो स्केल दी गई है इसके माध्यम से आप है जो चीज़ें चेक कर सकते हैं। और भी दोस्तों ऑप्शंस दिए गए हैं, लेकिन आपके लिए जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों वो ट्रेंड लाइन है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन है और आपके लिए है लॉन्ग पोजीशन और शॉर्ट पोजीशन। इसके अलावा आपके लिए जो प्राइस रेंज दिया गया है ये प्राइस रेंज भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक चीज़ और है दोस्तों वो मैं बताना चाहूँगा आपको, यहाँ पे ट्राइंगल का ऑप्शन दिया गया है, एक रेक्टेंगल का। आप ब्रश वाले ऑप्शन के पास में एरो के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो रेक्टेंगल का जो ऑप्शन दिया गया है इस पे आप क्लिक करोगे तो आप यहाँ से रेक्टेंगल भी बना सकते हो। जैसे कि इस तरीके से आपको रेक्टेंगल बनाना है, यानी आप प्राइस को एक स्केल के माध्यम से डिफाइन कर सकते हो। इस तरीके से इसका भी यूज आप लोग कर सकते हैं, ये भी आपके लिए एक अच्छी चीज़ है। तो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों ट्रेंड लाइन हो गया, हॉरिजॉन्टल लाइन हो गया, लॉन्ग पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन, ये चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और ये एक स्केल जिसके माध्यम से आप फॉलिंग साइड और जो बाइंग साइड है वो देख सकते हो कि कितना पॉइंट नीचे गिरा है और कितना पॉइंट है वो अप साइड हुआ है। ये सारी चीज़ें आप लोग ज़्यादातर यूज़ कर सकते हो। बाकी चीज़ें दोस्तों एडवांस ट्रेडर के लिए, यदि आप बिगिनर है तो आपको ज़्यादा कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है, आप इतनी चीज़ें सीख गए तो आपके लिए बहुत ही अच्छी है। इसके अलावा नीचे में आपको जो डिलीट का ऑप्शन दिया गया है, आप ड्राइंग को डिलीट करना चाहते हैं तो डिलीट कर सकते हो।
हाइड करना चाहते हैं तो हाइड कर सकते हो, ड्राइंग्स को लॉक करना चाहते हैं तो लॉक कर सकते हो, जूम इन जूम आउट कर सकते हो। और भी दोस्तों ऑप्शंस है आपके लिए, जैसे कि आपको X A B C D patterns दिया गया है यहाँ पे, इस पर आप क्लिक करोगे तो कोई भी एम टाइप का पैटर्न बनता है तो आप यहाँ से इसको यूज़ कर सकते हो। जैसे कि आपको एम टाइप का ऐसे एक्स ए बी सी डी इस तरीके से, ये ऊपर वाला आपका जैसे कि सपोर्ट की तरह बिहेव कर रहा है, नीचे में आपको रेजिस्टेंस की तरह बिहेव कर रहा है। इस तरीके से आप नीचे और ऊपर में बाइंग एंड सेलिंग अपॉर्चुनिटी भी इसके माध्यम से देख सकते हैं। दोस्तों जो भी इंपॉर्टेंट tools दी जो आपको काम में लेनी है उनके बारे में हमने यहाँ पे बताया है। यदि सभी चीज़ों के बारे में डिटेल्स में बात करें तो वीडियो काफ़ी लंबा हो सकता है, इसलिए हमें जो ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट है उन्हीं चीज़ों के बारे में फोकस किया है। सो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारे telegram channel को ज्वाइन नहीं किया है तो चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। हम आने वाले दिनों में अच्छी अच्छी ट्रेड्स आपके लिए लाएंगे और भी दोस्तों अच्छे अच्छे वीडियोज आपके लिए लेके आएंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद। सीखते रहो, कमाते रहो और खुश रहो।